नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel advocate Jagjeet Kumar Bhatt में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों दोस्तों आज हम लोग बात करने जा रहे हैं बिहार नगर निकाय चुनाव को लेकर के। 15 मई 2023 को जो डेट फिक्स की गई थी ऑनरेबल पटना हाईकोर्ट की तरफ से कि इसकी सुनवाई होगी, और उस दिन बेहद ही कहा था कोर्ट ने कि इसकी जो है पूर्ण सुनवाई हो जाएगी, लेकिन दोस्तों ये नहीं हो सका। और क्या डेवलपमेंट हुआ है हम दोस्तों इस पे बात करेंगे, किस तरीके से जजेस को बदला गया है और किस तरीके से दोस्तों जो सुप्रीम कोर्ट को कोर्ट ऑफ इंडिया की तरफ से जो गाइडलाइन इशू की गई थी Sunil Kumar versus state of Bihar वाली केस में कि चार माह के भीतर इस, सुनवाई करनी है, क्या जो अब अगले डेट की जो तारीख मुकर्रर की गई है क्या वो उसको सुपरसीड कर गई है, इन सारे विषयों पर दोस्तों बात करेंगे कि ऑनरेबल पटना हाईकोर्ट ने क्या किया। तो 15 मई 2023 को यह मामला जो है तीनों ही केस दोस्तों मैं बात कर दूं दोस्तों, इसको बिहार नगर निकाय चुनाव को लेकर के, इसकी संवैधानिकता को लेकर के तीन पिटिशंस जो है अभी वर्तमान में है। पहली वाली जो पिटिशन है Harinarayan Sharma versus the state of Bihar, इसके साथ एक कनेक्टेड मैटर है दोस्तों professor Rambali Singh versus state of Bihar, और एक जो Sunil Kumar versus state of Bihar वाली है वो एक अलग पिटिशन है जो सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइन पर जो है ऑनरेबल पटना हाईकोर्ट आई है। और सबसे बड़ा और दिलचस्प सवाल यह है दोस्तों कि जो भी बिहार में नगर निकाय चुनाव हुए दिसंबर दो हज़ार दिसंबर 2022 को, वो एक पूर्ण रूप से असंवैधानिक थे और उसी की संवैधानिकता को जो है यहां चुनौती दी गई है ऑनरेबल पटना हाईकोर्ट में। और सबसे बड़ी बात दोस्तों कि जो चुनाव में ये था कि TripleTest क्वालिफाई कराना होगा, उसके लिए कमीशन की स्थापना करनी होगी, उसके लिए एम्पायरिकल डेटा लाना होगा, तो उसी में जो ईबीसी कमीशन की स्थापना बिहार सरकार की तरफ से की गई थी, उसे की गई थी बिहार सरकार के द्वारा, उसे बिहार सर, वो एक असंवैधानिक थी, क्योंकि जो TripleTest के लिए एम्पायरिकल डेटा तैयार करना था ओबीसी ओबीसी को, चूंकि बिहार नगर निकाय चुनाव में जो है ओबीसी को आरक्षण दिया गया था और सुप्रीम कोर्ट ने इसे मना किया हुआ है कि ओबीसी को आरक्षण आप किसी भी हाल में लोकल बॉडी के इलेक्शंस में नहीं दे सकते हैं। अगर आप देंगे तो आपको उसके लिए TripleTest क्वालिफाई करना होगा और TripleTest में आपको डेडिकेटेड कमीशन की स्थापना करनी होगी, उसका एम्पायरिकल डेटा रखना होगा और उस एम्पायरिकल डेटा में यह पता करना होगा कि वो कम्युनिटी कितनी पॉलिटिकल रूप से जो है वो पिछड़े पिछड़ापन है। तो इसी को पता लगाने के लिए बिहार में ईबीसी कमीशन की स्थापना की गई, जिसे दोस्तों मैं आप सभी को बताऊं कि जिस ईबीसी कमीशन की स्थापना बिहार सरकार के द्वारा किया गया था उसे honourable supreme court of India ने दोस्तों एक बारह एक बारह दो हजार बाईस को नोटिफाइड करने से मना कर दिया था। यानी कि जिस ईबीसी कमीशन की स्थापना की गई थी बिहार सरकार के द्वारा, उसे सुप्रीम कोर्ट ने नोटिफाइड करने से मना कर दिया था। पूर्व में मैंने कितनी बार बातें बता चुका हूं, ये बार बार बातें इसलिए बतानी है दोस्तों कि ईबीसी कमीशन को नोटिफाइड सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया करने से फिर भी जो है बिहार स्टेट इलेक्शन कमीशन और बिहार सरकार जबरदस्ती ढंग से सारे कानूनों को बाईपास करके रूल ऑफ लॉ को बगैर फॉलो किए हुए चुनाव जो है बिहार में संपन्न करा लिए और जबरदस्ती ओबीसी को आरक्षण जो है दे दिया गया। और उसी नोटिफिकेशन पे जिसे जिस नोटिफिकेशन को विड्रॉ किया था ऑनरेबल पटना हाईकोर्ट में पूर्व में बिहार सरकार ने और बिहार स्टेट इलेक्शन कमीशन ने। खैर दोस्तों, ये मैं कई बार बातें बता चुका हूं। अब रही बात दोस्तों कि बिहार स्टेट इलेक्शन कमीशन और बिहार सरकार को ना सुप्रीम कोर्ट का डर है और जो वो एक्ट कर रही है इस समय और किया है उन्होंने, जैसे कि चुनाव को संपन्न करा लिया गया और अभी आगे और भी चुनाव संपन्न कराए जा रहे हैं, तो दोस्तों ये एक तरीके का act of contempt of court है, यानी कि ये न्यायालय की अवमानना है जो बर्दाश्त योग्य नहीं है। अगर ये मैं कहूं कानून की भाषा में तो शायद अगर कोर्ट के सामने जब ये मैटर जाएगा तो कोर्ट इसका बढ़िया से फैसला करेगी, बढ़िया से फैसला करेगी। अब बात करते हैं दोस्तों कि 15 मई 2023 को इन जो तीनों मामलों को लेकर के बातें हुई हैं वो क्या हुई हैं। तो Harinarayan Sharma versus the state of Bihar और इसके साथ जो कनेक्टेड मैटर था professor Rambali Singh versus the state of Bihar, इन दोनों ही केसेस की सुनवा, सुनवाई जो पूर्व में ऑनरेबल जस्टिस सत्यन सत्यव्रत वर्मा जी के उसमें होना, कोरम में होना था, उसे डिफेक्टिव, ये मैटर में डिफेक्टिव लग गया था। चूंकि डिफेक्टिव लगने के कारण उस दिन ये मैटर जो है नहीं लग पाया था सत्यव्रत वर्मा जी में। और फिर जो चीफ जस्टिस ऑफ जो पटना हाईकोर्ट है उन्होंने इस मामले की पूरी की पूरी सुनवाई जो है उसमें जजेस को जो है बदल दिया। अब इस मामले की सुनवाई जो है इसकी, यानी कि Harinarayan Sharma versus state of Bihar और the professor Rambali Singh versus state of Bihar और तीसरा जो Sunil Kumar versus state of Bihar है, इन तीनों केसों की सुनवाई जो, जो है दोस्तों honourable justice A Vikas Reddy जो है, ए अभिषेक रेड्डी करेंगे। अब दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि इसमें जो मेन पिटिशनर सुनील कुमार हैं उनको उनके पहले उनके मामले को डेफर किया गया उस बेंच में, और उसके बाद दोस्तों क्या कहा गया मैं वो बात करता हूं। हरिनारायण शर्मा और रामबली सिंह वाले में कोर्ट ने क्या कहा तो मैं वो आपको बता देता हूं। No representation on the behalf of the petitioner, learned counsel for the state seek two weeks time to file counter affidavit post on 21/6/2023। ये बातें उस दिन कोर्ट में हुई जब डिफेक्टिव मैटर लगा था, तो उसके बाद ये 21/6 को honourable justice A Abhishek Reddy के बेंच में ये मामला लग गया है। और सुनील कुमार वाला भी, सुनील कुमार वर्सेस स्टेट जो मेन पिटिशनर है पूरे निकाय चुनाव के, उन, उनका पिटिशन तीनों ही जो है एक साथ सुनवाई होगी अब honourable justice A Abhishek Reddy के बेंच में, ए अभिषेक रेड्डी के बेंच में। ये सबसे बड़ी डेवलपमेंट है दोस्तों। और सबसे बड़ा बात यह है दोस्तों कि किस तरीके से ये जो है मामले की सुनवाई 4 माह के भीतर करनी है, जैसे कि पूर्व में जो है सुप्रीम कोर्ट ने इसे कहा था कि जितना जल्दी हो, अगर आप उस जजमेंट के, मैं फिर से आपको बता रहा हूं कि वो जो सुप्रीम कोर्ट की एसएलपी थी the Sunil Kumar versus state of Bihar, ये सुनील कुमार जो लेकर के पिटिशन गए थे एबीसी को, जो एबीसी कमीशन की स्थापना की गई थी उसको लेकर के, इसकी संवैधानिकता को लेकर के, तो उसमें ऑनरेबल पटना हाईकोर्ट ने पटना हाईकोर्ट को दिशा निर्देश देते हुए honourable supreme court of India ने कहा था कि Owing to the fact there is a fixed tenure of the elected member, as such the matter requires expeditious disposal. We request the High Court decide the writ petition as early as possible, the prefer within the 4 months from the date of filing the fresh writ petition by the petitioner. The writ petition is the question may be filed in the 2 weeks of the today. यानी कि दोस्तों 4 माह का समय दिया था और वो 4 माह का डेडलाइन जो है दोस्तों 4 जुलाई को खत्म हो जाएगा, 4 जुलाई 2023 को खत्म हो जाएगा। और सबसे बड़ा दिलचस्प बात यही है कि इस मामले की अगली सुनवाई जो है दोस्तों वो 21 जून 2023 को होगी। और इसका सुप्रीम कोर्ट जो Sunil Kumar versus state of Bihar वाली जो केस है उसको 4 माह के भीतर उसका डिस्पोजल करना है हाई कोर्ट को। तो देखना यह होगा कि क्या 4 जुलाई 2023 तक की मामले की सुनवाई हो जाती है, क्योंकि मैं बहुत महत्वपूर्ण बात दोस्तों बता रहा हूं, क्योंकि Harinarayan Sharma versus state of Bihar और राज professor Rambali Singh versus state of Bihar वो एक अलग वो एक अलग केस है, लेकिन Sunil Kumar versus state of Bihar ये सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइन पे है, एसएलपी के जो फाइल की गई थी उनकी तरफ से उसके गाइडलाइन पे आई है। इसलिए मैं दोस्तों बार बार कह रहा हूं आप सभी को कि आप लोग मेरे कमेंट बॉक्स में बहुत सारी बातें लिख रहे हैं कि अब नहीं होगा, कोर्ट क्यों नहीं कर देती है, कोर्ट सब कुछ जानती है। तो कोर्ट की अपनी प्रोसीडिंग होती है, मैं बार बार कह चुका हूं, कोर्ट की अपनी अपनी प्रोसीडिंग होती है, कोर्ट अपने तरीके से काम करती है। हाँ, जो जरूर थोड़ा बहुत जो लेट का प्रोसीजर है वो हो जाता है और वो कोर्ट जानबूझ के नहीं करती है। जब मैं बार बार कहता हूं, जब आप पुटिंग पे आ जाएंगे, जब आपका मामला रिकॉर्ड के सामने आ जाएगा जज के सामने, तो बढ़िया सा फैसला होगा और इस मामले का भी फैसला बढ़िया से होगा दोस्तों, क्योंकि 4 माह जो सुप्रीम कोर्ट ने डेडलाइन दिया है वो बड़ा ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, बड़ा ही महत्वपूर्ण है। बाकी जो भी जानकारी दोस्तों होगी मैं आप सबको उपलब्ध कराते रहूंगा। बाकी आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में राय जरूर दें। देखते रहे मेरा यूट्यूब चैनल दोस्तों, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें मेरे यूट्यूब चैनल को दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।